Hello friends, Adarsh IAS academy में आप सबका स्वागत है। जैसे कि मैं यहाँ पे आपको संस्कृत की संख्याओं का टॉपिक क्लियर करा रही हूँ, तो आज हम लोग बात करेंगे संस्कृत की संख्याओं के महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में। ये हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि अधिकतर देखा गया है टीचिंग एग्ज़ाम से रिलेटेड एग्ज़ामों में, जैसे कि हमारा सुपर टेट हो गया, UPTET हो गया, MPTET हो गया, तो इनमें से संस्कृत की जो संख्याएं हैं उनके एक या दो क्वेश्चन जरूरी पूछ लिए जाते हैं। ठीक है, तो ये हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है क्योंकि एग्ज़ाम में हमारे लिए एक एक नंबर बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज हम लोग इसके महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो हमारा पहले देख लेते हैं 80 से 100 तक की संख्याओं के बारे में। ठीक है, तो हमारी जो इक्यासी संख्या होती है, हमने जब लास्ट में पढ़ा था 80 संख्या, तो हमने पढ़ा था उसको अशीति पढ़ते हैं। तो उसी तरह से हमारी संख्या आगे की शुरू होगी। ये मैंने आपको बताया है कि जब भी कोई संख्या लास्ट में ख़त्म होती है, यानी कि 80 से ख़त्म हुई या 70 से ख़त्म हुई, तो जब आगे की संख्या स्टार्ट होती है तो उसके लास्ट में वही संख्या लगा दी जाती है। ठीक है, तो अब हम बात कर रहे हैं यहाँ पे 80 के बाद की संख्याओं के बारे में। तो 80 धन एक करेंगे तो हमारा क्या हो जाता है, इक्यासी। ठीक है, और इक्यासी हमारा कैसे होता है, अशीति मतलब होता है हमारा 80 और एक मतलब होता है, एका मतलब होता है हमारा एक, मतलब कि 80 धन एक हमने किया तो हमारा क्या बन जाता है, एकाशीति। फिर हमारा नेक्स्ट आता है द्वशीति। द्वशीति हमारा क्या कहलाता है, बाईस, यानी कि 80 धन दो करने से हमारा बन जाता है बयासी, सॉरी बाईस नहीं बयासी। ठीक है, तो जब हमने अशीति में दो जोड़ दिया तो हमारा क्या बन जाता है, द्वअशीति, यानी कि बयासी। फिर इसी तरह से हमारा आता है तिरासी, यानी कि त्रयशीति। त्रयशीति का मतलब होता है 80 में तीन जोड़ेंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, तिरासी। ठीक है, तो ये हमारा क्या कहलाता है, त्रयशीति। फिर आता है हमारा नेक्स्ट चतुराशीति। चतुर्शीति क्या कहलाता है, चौरासी, यानी कि 80 में चार जोड़ेंगे तो हमारा क्या बन जाता है, चतुराशीति। ठीक है, ये मैं आपको संस्कृत में पढ़ने का तरीका भी साथ में बता रही हूँ। अगर आपको फिर भी कोई डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर पूछिएगा। ठीक है, फिर हमारे नेक्स्ट आती है गिनती पचासी। तो पंच को कर, पढ़ते हैं पढ़ते हैं हम पाँच, और अशीति मतलब होता है अस्सी, तो अस्सी धन पाँच हमारा क्या हो जाता है, पचासी। ठीक है, इसी प्रकार से नेक्स्ट हमारी गिनती आती है छियासी। तो छियासी होता है षड और अशीति जोड़कर बनता है। अशीति मतलब अस्सी, ये तो आपको पता ही है, और षट मतलब होता है छः। ठीक है, तो षड अशीति इसलिए पढ़ते हैं, तो क्या पढ़ कहलाता है ये हमारा छियासी कहलाता है। फिर हमारा आता है सत्तासी। तो सप्ताशीति यानी कि सात धन अशीति, अस्सी जोड़ने से हमारा क्या बन जाता है, सप्ताशीति। फिर आता है हमारा अट्ठासी, अष्टाशीति यानी कि आठ धन अस्सी, क्या कहलाता है हमारा, अष्टाशीति। फिर आता है हमारा नवासी। अब देखिए यहाँ पे नवासी को भी दो तरीके से पढ़ा जाता है, तो आप इस पे ज़रूर ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये बहुत बार पूछा जाता है एग्ज़ाम में, ठीक है। एग्ज़ाम में अधिकतर ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिससे कि आप कंफ्यूज हो जाएं, तो हमें कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए मैं आपको एक एक चीज़ क्लियर कराती हूँ, ठीक है। तो हमारा नवासी आता है तो नवाशीति, ठीक, मतलब नौ धन अस्सी किया हमने तो हमारा क्या हो जाता है, नवाशीति। लेकिन एको नवाशी, एको नव नवति ये क्यों कहा जाता है, क्योंकि नब्बे को हम कहते हैं नवति, ठीक है, और एको न नवीत इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि नब्बे में जब हम एक कम करेंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, नवासी, ठीक है। तो जब हमने नब्बे में एक कम किया तो हमारा क्या बन जाता है, नवासी। अब इसी को संस्कृत में बोलना है तो हम इसको क्या बोलेंगे, एको न नवति, ठीक है, एको न नवति, ये हमारा क्या हो जाता है, नवासी। उसके बाद आती है नेक्स्ट नब्बे। नब्बे को मैं आपको बता चुकी हूँ यहाँ पे कि इसको क्या कहते हैं, नवति। अब यहाँ पे नब्बे हमारा नवति से ख़त्म होता है तो इसके आगे वाली गिनती अब आप गेस लगा सकते हैं कि इसके आगे वाली जो भी गिनती शुरू होगी उसमें लास्ट में क्या लगा होगा, नवति लगा होगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं इक्यानवे से हमारा, फिर जब हम नब्बे में एक जोड़ते हैं तो हमारा क्या बनता है, इक्यानवे, ठीक है। तो एक धन नवति किया हमने तो हमारा क्या बन जाता है, एक का नवति, यानी कि इक्यानवे। फिर आता है हमारा बानवे, मतलब कि दो में जब हम नब्बे जोड़ेंगे या नब्बे में जब हम दो जोड़ेंगे तो हमारा बनता है बानवे, तो इसको संस्कृत में पढ़ते हैं द्विनवति या द्वानवति, ठीक है। फिर हमारा आता है तिरानवे, यानी कि नब्बे धन तीन करने से हमारा बनता है तिरानवे, तो इसको बोलते हैं त्रयनवति या त्रयोनवति, ठीक है। इसी प्रकार से नेक्स्ट हमारा आता है चौरानवे, तो चार धन नब्बे या नब्बे धन चार बोल लीजिए तो हमारा होता है चौरानवे, इसको बोलते हैं चतुर्नवति। फिर हमारा नेक्स्ट आता है पंचानवे, यानी कि पंच मतलब होता है पाँच, नवति मतलब होता है नब्बे, तो नब्बे धन पाँच हमारा क्या होता है, पंच नवति, यानी कि पंचानवे। फिर हमारा आता है छियानवे, मतलब कि षडवती, यानी कि छः छः को षट पढ़ते हैं और नब्बे को पढ़ते हैं नवति, तो इन्हीं को जोड़कर हमारा बना है षण्नवति, और ये बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फिर हमारा आता है सप्तनवति, सप्त सात होता है, नवति मतलब होता है नब्बे, तो हमारा क्या बन जाता है, सत्तानवे। फिर हमारा नेक्स्ट आता है अट्ठानवे, अष्ट नवति, आठ और नब्बे, यानी कि क्या हो गया, अष्ट नवति या अष्टानवति, इसको दो तरीके से पढ़ सकते हैं। अगर कोई भी एक तरीका आ जाए या अष्टानवति आ जाए या अष्टनवति आ जाए तो आप उसे गलत मत करिएगा, क्योंकि ये दोनों ही सही होते हैं, ठीक है। तो आप ये जो मेन मेन है इनको नोट कर लीजिए। इसके बाद आता है नेक्स्ट निन्यानवे, तो नव नवति यानी कि नब्बे धन नौ करने से हमारा क्या बनता है, निन्यानवे। तो नौ मतलब होता है नौ, नवति मतलब होता है नब्बे, तो नौ नवति, ठीक है। अब इसी तरह से हम इसको सौ में एक कम करके पढ़ेंगे तो हमारा क्या कहलाएगा। सबसे पहले तो हमें ये जान लेना चाहिए कि सौ को क्या कहते हैं, शतम। क्या कहते हैं, शतम, ठीक है। तो जब हम इसमें एक कम करके पढ़ेंगे सौ में तो हमारा क्या हो जाएगा, मतलब कि सौ में एक नहीं तो एको न शतम, यानी कि सौ में एक नहीं तो हमारा क्या कहलाएगा वो, निन्यानवे, ठीक है। तो ये हमारे हमने कुछ गिनतियाँ आपको बताएँ, एक से सौ तक की। अब इसके आगे जो गिनतियाँ पूछी जाती हैं कभी कभी एग्ज़ाम में, वो भी मैं आपके साथ लेकर आई हूँ। तो चलिए देखते हैं। हाँ तो उससे पहले हम लोग इसकी ट्रिक देख लेते हैं। इसकी ट्रिक मैं भी आपको सब साथ में बता चुकी हूँ, लेकिन फिर भी आपको फिर से बता देती हूँ। ठीक है तो हमने ट्रिक में पढ़ा था इक्यासी से नवासी तक की संख्याओं के अंत में शीति लगा होता है, अशीति लगा होता है। ठीक है तो ये मैं आपको भी बता चुकी हूँ कि लास्ट में जो भी संख्या ख़त्म होती है वो जो और उसके बाद जो दूसरी संख्या स्टार्ट होती है तो वही संख्या उसके लास्ट में लग जाती है पढ़ने में। ये केवल संस्कृत में ही होता है, ठीक है। और इसमें नोट में लिखा है कि नवासी में कभी-कभी नवति भी लगता है, यानी कि यहाँ पे नब्बे की बात हो रही है, जैसे नवासी को एक को न नवति पढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरी ट्रिक हमारी है इक्यानवे से नब्बे तक की संख्याओं के अंत में हमारा नवति लगता है, ठीक है। और निन्यानवे में कभी-कभी शतम भी लगता है, एको ना शतम, यानी कि सौ में एक कम। तो ये हमारी ट्रिक थी। अब मैंने अभी आपको बताया कि हमारे लिए जो संस्कृत में कुछ और भी महत्वपूर्ण संख्याएं हैं उनके बारे में भी मैं आपसे बात करूंगी, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और ये बहुत बार पूछी जाती है एग्जाम में, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले आता है हमारा एक हज़ार। एक हज़ार को हम क्या पढ़ते हैं, सहस्त्रम, ठीक है। ये आप केवल ऐसे ही एक दो बार पढ़ लेंगे तो आपको याद हो जाएगी, और आप चाहें तो इसे नोट डाउन भी कर सकते हैं। एक हज़ार को हम पढ़ते हैं सहस्त्रम, दस हज़ार को पढ़ते हैं आयुतम या दस रहतम, सॉरी दस सहस्त्रम, ठीक है। जो इम्पोर्टेंट है मैं उसमें टिक लगा देती हूँ, उसको आप ज़रूर ध्यान दीजिएगा क्योंकि ये बहुत बार एग्जाम में पूछी गई है। जैसे हमारा हो गया दस हज़ार और एक हज़ार, ये बहुत बार पूछा गया है। एक लाख को पढ़ते हैं लक्षम, ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। वैसे इम्पॉर्टेंट तो सब हैं, लेकिन कुछ इसमें बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अब जैसे हमारा आता है दस लाख, तो दस लाख को हम तीन तरह से पढ़ते हैं। अगर आपको तीनों तरह नहीं पता होंगे और आपसे मान लो पूछ लिया प्रयुतुम किस, प्रयतुम किसे कहते हैं, तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसलिए मैंने इसमें तीनों तरीके लिख दिए हैं जिससे कि आपको कोई भी डाउट ना हो। तो दस लाख को पढ़ते हैं नियुतम, प्रयुतम और दस लक्षम, तो ये हमारे लिए मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। तो इसको आप ज़रूर लिख लीजिएगा। फिर आता है कोटि। कोटि को कहते हैं एक करोड़, ठीक है, और दस करोड़ को कहते हैं दस कोटि। देखिए कोटि को कहते हैं करोड़ और दस करोड़ कहना है तो कोटि के आगे दस लगा दीजिए तो हमारा क्या हो जाता है, दस करोड़ हो जाता है। अब आता है हमारा एक अरब, तो अर्बुदम, अरब को कहते हैं अर्बुदम, एक अरब को कहते हैं सॉरी अर्बुदम, और दस अरब लगा देंगे तो क्या कहलाएगा हमारा, दशार्बुदम, ठीक है। फिर आता है खरब, तो खरबम, एक खरब होता है हमारा खरबम, ठीक है, क्या कहलाता है, खरबम। और दस खरब जब कह, कहेंगे हम तो हमारा उसके आगे दस लग जाएगा खरबम के आगे, तो हमारा क्या हो जाएगा, दस खरबम। फिर आता है हमारा नील, तो एक नील को कहते हैं नीलम और दस नील को कहते हैं दस नीलम, ठीक है। देखिए आपसे बाकी संख्याएं नहीं पूछी जाएंगी कि आठ लगा के पूछ ले, नौ लगा के पूछ ले, केवल ऐसे ही पूछता है, या तो एक अरब पूछता है या तो दस अरब पूछता है, ठीक है, या तो एक नील पूछता है या तो दस नील पूछता है कि संस्कृत में इसको क्या कहते हैं। तो मैंने यहाँ पे मेन मेन लिखी है, तो आप चाहें तो इसे पूरी ही नोट कर सकते हैं, ठीक। फिर हमारा आता है एक नील, सॉरी ये दो बार लिख गया है तो उसको भी हम पढ़ते हैं नीलम। इसके आगे नेक्स्ट देखते हैं, आता है फिर एक पदम। एक पदम को क्या पढ़ते हैं? पद्मम। क्या पढ़ते हैं? और दस पदम को पढ़ते हैं दश पद्मम, यानी कि उसके पदमम के आगे हमने दस लगा दिया तो क्या कहलाया वो हमारा दश पद्मम। फिर हमारा आता है एक शंख, तो शंखम। एक शंख को क्या पढ़ते हैं? शंखम। दस शंख को क्या पढ़ते हैं? दस शंखम। ठीक है, फिर आता है हमारा महाशंख, तो महाशंखम को क्या पढ़ते हैं? महाशंखों को क्या पढ़ते हैं? महाशंखम। देखिए संस्कृत बहुत ही इजी होती है, बस इसको आप आसानी से समझ लीजिए एक दो बार तो आपको ये बिल्कुल नॉर्मल तरीके से आ जाएगी। फिर इसके आगे नेक्स्ट हमारी गिनती होती है एक सौ एक। तो एक सौ एक को क्या कहते हैं? एकाधिकम शतम। क्या कहते हैं? एकाधिकम शतम। एक सौ दो को कहते हैं द्वाधिकम शतम और एक सौ तीन को कहते हैं त्रयोधिकम शतम। एक सौ चार को कहते हैं चतुर्धिकम शतम। फिर एक सौ पाँच कहलाता है हमारा पंचाधिकम शतम। ठीक है, फिर हमारा आता है नेक्स्ट दो सौ। तो दो सौ को भी हम तीन तरीके से पढ़ सकते हैं। कैसे पढ़ सकते हैं अभी बताती हूँ आपको। हाँ, दो सौ को भी हम तीन तरीके से पढ़ सकते हैं। द्विशती पढ़ सकते हैं, सतद्वयम पढ़ सकते हैं या द्विशतम भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो ये तीनों तरीके आप नोट कर लीजिएगा। फिर हम इसी तरह से हमारा आता है तीन सौ। तीन सौ को पढ़ते हैं त्रिशती या त्रिशतत्रयम या त्रिशतम। ठीक है, फिर हमारा आता है चार सौ, तो चतुशती या चतुशतम कहलाता है। शतम मतलब सौ, चार मतलब चार। ठीक है, थोड़ा सा कॉमन सेंस यूज़ करेंगे तो आपके लिए आसान हो जाएगा। फिर हमारा आता है पाँच सौ, तो पंचशती या पंचशतम। ठीक है, फिर हमारा आता है छः सौ, तो षटशती या षटशतम, यानी कि सौ में छः जोड़ दिया तो हमारा क्या बन जाता है छः सौ। तो छः छः सौ जब बनता है तो छः को तो हम षट कहते हैं और शतम हमारा सौ कहलाता है, तो उसको जोड़ के पढ़ते हैं षट शतम। फिर लास्ट हमारा आता है सात सौ, तो सप्तशती या सप्तशतम। तो इनको पढ़ने की वैसे कोई ट्रिक नहीं है, ये आपको याद ही करनी पड़ेंगी और ये बहुत ही नॉर्मल वे में लिखी हुई है, तो आप अगर इसको दो तीन बार पढ़ लेंगे तो आपको आसानी से याद हो जाएगी। ठीक है, अब हम इसके संस्कृत की संख्याओं के कुछ महत्वपूर्ण बिंदु भी मैं आपके लिए लाई, लाई हूँ, जो कि हमारे टीचिंग एग्जाम से बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, इसलिए चलिए इनको भी देख लेते हैं। सबसे पहले हमारा आता है कि इकारांत विंशति षष्ठी सप्तमी अशीति नवति, जिन पदों के अंत में ये पद आए उनके रूप मति के समान चलते हैं। देखिए अब यहाँ पे रूप की बात हो रही है, मैंने आपको कई बार कहा है कि हमारे लिए शब्द रूप और धातु रूप बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो आप इन्हें ज़रूर याद कर लीजिए क्योंकि इनके बिना संस्कृत को समझना मुश्किल है। ठीक है, तो इकारांत में जो होता है हमारा विंशति होती है, षष्ठी होती है, सप्तमी, अशीति, नवति, जिन पदों के अंत में आए, मतलब कि ये जो शब्द हैं हमारे विंशति हो गई, षष्ठी हो गई, सप्तमी हो गई, अशीति, नवति हो गई, ये जिन पदों के लास्ट में आए उनके अगर रूप पूछे जाएं कि किस तरह चलेंगे तो हमारे किस तरह चलेंगे, वो मति की तरह चलेंगे। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइंस लिखी हुई हैं, तो आप इनको ज़रूर नोट कर लीजिएगा। ठीक है, मान लीजिए आपसे पूछ ले कि विंशति मान लीजिए किसी शब्द के अंत में विंशति लगा हुआ है और आपसे पूछिए कि इसके रूप किसकी तरह चलेंगे, तो आप क्या बताएंगे? मति की तरह चलेंगे, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट आता है कि तकारांत त्रिंशति, चत्वारिंशति, पंचाशत आदि शब्दों के रूप सरित के समान चलते हैं। मतलब कि यहाँ पे रूप किसकी तरह चलते हैं ये बताया गया है। तो तकारांत में जो त्रिंशत, चत्वारिंशत, पंचाशत आदि शब्द के रूप होते हैं वो हमारे किसकी तरह चलते हैं? सरित की तरह चलते हैं। फिर हमारा आता है विशत्यादि रानवते एकोनविंशति, यहाँ उन्नीस लिखा हुआ है, से नव नवति निन्यानवे तक की सभी शब्द एक वचनांत स्त्रीलिंग होते हैं। मान लीजिए आपसे क्वेश्चन ऐसे पूछ लिया जाए कि उन्नीस से निन्यानवे तक के सभी पद कौन से स्त्रीलिंग के होते हैं, तो हम बताएंगे एक वचनांत स्त्रीलिंग के होते हैं। क्या होते हैं? एक वचनांत स्त्रीलिंग के होते हैं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसके रूप हमेशा एक वचन में ही चलते हैं। अगर इससे पूछ ले कि उन्नीस से निन्यानवे तक के रूप किस वचन में चलते हैं, तो हमारा आंसर क्या होगा कि ये हमेशा एक वचन में चलते हैं, ठीक है। फिर हमारा नेक्स्ट आता है कि त्रि यानी कि तीन से लेकर के अष्टादशन यानी कि अठारह, अष्टादशन दस मतलब दस और अष्टा मतलब हो गया आठ, तो अठारह तक के सभी पदों के रूप केवल बहुवचन में ही चलते हैं। आपसे क्वेश्चन इस तरह होगा कि तीन से लेकर अठारह तक के सभी पदों के रूप किस वचन में चलते हैं, या ऐसे कौन से पद हैं जिनके रूप केवल बहुवचन में चलते हैं, तो हमारा आंसर होगा तीन से लेकर के अठारह तक के पद जो हैं हमारे वो सभी शब्दों के रूप केवल बहुवचन में चलते हैं, ठीक है। फिर हमारा लास्ट है कि शतम, सहस्त्रम, आयुतम, लक्षम, नियुतम, प्रयुतम आदि शब्द का सदा एक वचनांत नपुंसक लिंग में होता है। इनके रूप किसकी तरह चलते हैं? फल की तरह चलते हैं। यानी कि शतम, सहस्त्रम, आयुतम, लक्षम यानी कि सौ, एक हज़ार, दस हज़ार, ठीक है। ये जो मैंने अभी आपको बताया था न्यूनतम, प्रयुतम आदि शब्द सदा एक वचनांत नपुंसक लिंग के होते हैं। और अगर इनके रूप पूछ ले, मान ले आप इस तरह से पूछ ले कि आ, कि आयुतम शब्द के रूप किस, सॉरी आयतम शब्द किस रूप की तरह चलेगा, तो हमारा आंसर क्या होगा? ये हमेशा किसकी तरह चलते हैं? फल की तरह चलते हैं, ठीक है। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप रूप, शब्द रूप, धातु रूप जरूर याद कर लें। और आज से हमारा ये संस्कृत की संख्याओं का टॉपिक यहाँ से ख़त्म होता है। अब इसके आगे मैं अपना नेक्स्ट टॉपिक लेकर आऊँगी। तब तक के लिए हमारे साथ बने रहिए और पढ़ते रहिए, घर में सुरक्षित रहिए और अपनी केयर करिए। Bye bye and take care guys.